एनियो हेलो हाय वेलकम नमस्ते। मैं हूं सुचित्रा और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Suchitra explanation में। तो चलो आप जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि सब्सक्राइब करने के कोई भी पैसे नहीं लगते। और हाँ, वीडियो लाइक करके जाना ताकि मुझे अच्छा लगे और रोज़ ढेर सारी वीडियो डाल सकूँ। ठीक है, तो चलो हमारा आज का ड्रामा स्टार्ट करते हैं। तो हमारा आज का ड्रामा होने वाला है Dr.cutie का एपिसोड नंबर 24। 24 के स्टार्टिंग में हम देखते हैं जनरल जी की मॉम जनरल जी से बात करती हैं, जहाँ पे वो कहती हैं इसका मतलब ये है कि जो डॉक्टर तियान है वो Shen Zhao Er है। तो वो बोलते हैं हाँ। तो वो बोलते हैं इसका मतलब है कि वो अपने पिता के कातिलों का पता लगाने के लिए आया है। तो जनरल जी बोलते हैं जी मॉम। तो कहता है कि बेटा तो फिर वो ज़िंदा नहीं रह सकती। बेटा देखो, मैं जानती हूँ कि तुम और वो दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करते हो, तुम उसे बहुत पसंद करते हो, लेकिन तुम और वो दोनों का एक होना इम्पॉसिबल है, उसे ज़िंदा नहीं रहना चाहिए, अब उसे मार देना चाहिए। यहाँ पे जनरल जी कहते हैं कि मॉम, जब मैंने मिस्टर चेंग की बात सुनी ना तो मुझे बिल्कुल भी भरोसा नहीं हुआ, मुझे भरोसा नहीं हो रहा था कि ये सब आपने किया है, पर अब जाके मुझे आपकी रिएक्शन से पता चला है और मुझे पूरा यकीन हो गया है कि आप ही वो हैं जिसने सेन फैमिली को बर्बाद कर दिया, उनके पूरी फैमिली को आपने मार डाला। आखिर क्यों मॉम, आखिर क्या गलती थी उनकी? वो तो बस एक नॉर्मल से डॉक्टर थे, मेरे अच्छे दोस्त थे, आखिर आपने उन्हें क्यों मारा? जनरल जी की मॉम कहती हैं क्योंकि उसे मेरी सच्चाई पता चल गई थी और मैं नहीं चाहती थी कि वो मेरा सीक्रेट सबको बता दे। यहाँ पे जनरल जी कहते हैं कि मॉम बताओ आखिर ऐसी क्या बात हुई थी, कौन सी सच्चाई थी जो उन्हें पता चल गई थी जिसके लिए आपको, आपको उनके पूरी फैमिली को बर्बाद करना पड़ा, आखिर क्या कारण था इसका? जनरल जी की मॉम कहती हैं कि जो भी कुछ हुआ अब वो सब हिस्ट्री है, मतलब सब बीत चुका है, तो अब उन सब बातों को कुदे-, कुरेदने से क्या फ़ायदा। बस एक बात याद रखो कि मैं तुम्हें हैंग, मैं तुम्हें कभी भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। यहाँ पे जनरल जी कहते हैं मॉम आखिर क्या कारण था कि आपने उनकी पूरी फैमिली को बर्बाद कर दिया, वो सब इनोसेंट थे, आपको पता है ज़ौर कितनी इनोसेंट थी, छोटी सी बच्ची थी वो, उसका पूरा बचपन कितनी कठिनाइयों से बीता है, आप उसका अंदाज़ा भी लगा सकते हैं कितनी परेशानी से बीती, बीती है उसकी बचपन, और वो पूरी ज़िंदगी, पूरी की पूरी ज़िंदगी सिर्फ और सिर्फ बदला लेने के बारे में सोचती रही। आखिर क्या चाहती थी आप, क्या हुआ था आपको? यहाँ पे जनरल जी की मॉम कहती है कि देखो बेटा, मैं कुछ भी करूँ, चाहे कुछ भी करूँ, लेकिन मैं तुम्हें कभी नुकसान नहीं पहुँचा सकती, इतना याद रखो। मैंने जो कुछ भी किया था सिर्फ एक अच्छी माँ बनने के लिए किया था। जनरल जी कहते हैं एक अच्छी माँ बनने के लिए आपने किसी की जान ले ली, क्या मैं वो सब भूल जाऊँ, मैं वो सब मैं भूल जाऊँ कि जो डॉक्टर तियान है वो कितनी मुश्किलों से पली बड़ी है, वो कितनी परेशान है, मैं ये सब कुछ कैसे इग्नोर कर सकता हूँ। जनरल जी की मॉम बोलती हैं तो ठीक है, तो तुम भी मुझसे नफरत करो, जैंग तो पहले ही मुझसे नफरत करने लगा है, वो मुझे माँ, माँ भी नहीं बुलाता, अब तुम जो चाहो वो कर सकते हो। तो यहाँ पे जनरल जी कहते हैं जैंग, जैंग को क्या हुआ मॉम, आखिर ऐसी क्या बात है, आखिर क्या क्या बातें हैं जो आप मुझसे छिपा रही हैं, कहना क्या चाहती हैं आप, पूरी बात बताइए मुझे। जनरल जी की मॉम कहती हैं हैंग क्या तुम्हें याद है जब जेंग की बर्थ देने वाली मदर, मतलब जन्म देने वाली माता और तुम्हारे पिता दोनों तुम्हारे साथ कितना ज़्यादा बुरा बर्ताव करते थे। मैं बुरी नहीं हूँ शुरू से, मैं शुरुआत से बुरी नहीं थी, पर हाँ मुझे बुरा बनने पर मजबूर किया गया था। वो दोनों तुम्हारे साथ इतना ज़्यादा गलत व्यवहार करते थे कि मैं ये सब करने के लिए मजबूर थी, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती थी। तुम्हें पता है ये सब जो कुछ भी मैंने किया ना सिर्फ तुम्हारी खुशी के लिए, मैं नहीं चाहती थी कि तुम पूरी ज़िंदगी मुश्किलों में बिताओ, इसीलिए मैंने जेंग की मदर को मरने पर मजबूर कर दिया था। मैंने उन्हें ब-, मैंने उनसे उनको दो राह दिया था कि या तो वो खुद मर जाए या तो अपने बेटे को ज़िंदा रहने दें, या अपने बेटे को मार दें और खुद ज़िंदा रहें।
इन सब में ये सारी बातें डॉक्टर तियान के मॉम डैड को पता चल गया था, जिसके बाद मैंने उन दोनों को भी मरवा दिया। यहाँ पे जनरल जी कहते हैं, मॉम ये सब आपने मेरे लिए किया, ठीक है तो कोई बात नहीं, अब मैं ये सब हैंडल करूँगा और आप बीच में कुछ भी नहीं बोलेंगी और मैं सब अपने तरीके से संभाल लूँगा। लेकिन मॉम मुझे आपसे एक प्रॉमिस चाहिए कि मुझे कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, आप डॉक्टर तियान के साथ कभी भी ज़्यादा कठोर नहीं बनेंगी, डॉक्टर तियान को हार्म नहीं पहुँचाएंगी। उनकी मॉम हाँ में जवाब देती हैं। आगे की सीन में हम देखते हैं जनरल जी डॉक्टर तियान से मिलने जाते हैं, जहाँ पे डॉक्टर तियान कहती है क्या तुमने सच्चाई जान ली? तो यहाँ पे जनरल जी कहते हैं हाँ मैंने सच्चाई जान ली है। वो बुरे ख्याल, वो बुरे सपने, तुमसे प्यार, वो सब क्यों था? क्योंकि तुम ही एक वही तुम वही इंसान हो जिससे मैं प्यार करता था, तुम सिर्फ वही हो, सिर्फ तुम ही हो जिससे मैं प्यार करता था, इसीलिए वो सारे सपने आते थे। तुम्हारे आने के बाद वो सारे सपने टूट ख़त्म हो गए, वो डरावने सपने आने बंद हो गए। यहाँ पे जो मिस डॉक्टर तियान होती है ना, वो कहती है कि अच्छा तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम पता लगाओगे चैंग के बारे में और मिस्टर चैंग को पकड़ने के बाद तुम सारी सच्चाई का पता लगाओगे, तो तुमने ऐसा क्यों नहीं किया? तो जनरल जी कहता है कि मैंने वो सब किया, लेकिन मुझे माफ़ कर दो, मैं वो नहीं कर सकता जो तुम चाहती हो, मैं उस इंसान को सज़ा नहीं दे सकता जिसने तुम्हारे मॉम डैड को मॉम डैड का कत्ल किया। तभी जो डॉक्टर तियान होती है ना, वो उसे चाकू मार देती है और कहती है आई हेट यू, मैं तुमसे नफरत करती हूँ बहुत ज़्यादा। तभी हम देखते हैं जनरल जी की आंखें खुल जाती है। यहाँ हमें पता चलता है कि जनरल जी ने जो कुछ भी देखा वो सिर्फ एक सपना था। जहाँ पे जनरल जी की आंखें खुलते ही इनके पर्सनल बॉडीगार्ड आते हैं, कहते हैं महाराज आप ठीक तो है ना, क्या आपने कोई बुरा सपना देखा? जनरल जी कहते हैं I am all right, मैं ठीक हूँ। और फिर वो कहते हैं अच्छा एक बात बताओ, जो मिस्टर चैंग है उन्हें हम लोगों ने जेल में रखा है, तो क्या वो कंट्रोल में है, मतलब उसके बारे में किसी को पता तो नहीं है ना? ध्यान रखना कि उसके बारे में खासकर मेरे छोटे भाई जैंग को और डॉक्टर तियान को दोनों को बिल्कुल बिल्कुल भी पता ना लगे कि हम दोनों ने उसे कहाँ छिपा के रखा है। यहाँ पे उनके जो बॉडीगार्ड होते हैं वो कहते हैं कि आप चिंता मत कीजिए, सब कुछ कंट्रोल में है। और फिर कहते हैं कि महाराज एक बात बताइए, जब आपने मिस्टर चैंग को पकड़ा ही इसीलिए है ताकि आप डॉक्टर तियान की मदद कर सकें, तो आप डॉक्टर तियान को क्यों नहीं बताना चाहते हैं कि मिस्टर चैंग कहाँ है? यहाँ पे जनरल जी कहते हैं कि देखो मेरे कुछ अपने अलग प्लान हैं, तो तुम इन सब की चिंता मत करो, बस ये ध्यान रखो जितना कहा जाए ना उतना काम करो और ध्यान रखो कि उसके बारे में किसी को पता ना चले। आगे हम देखते हैं कि जो जनरल जी होते हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं और परेशान समय में जाते हैं जन डॉक्टर तियान से मिलने के लिए और चारों तरफ ढूंढते हैं, फिर मिल जाती हैं। फिर जाके कहते हैं डॉक्टर तियान की जनरल जी आप कब आएँ? तो वो बोलते हैं कि मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ। और फिर उनसे कहते हैं कि डॉक्टर तियान मन में सोचते हैं कि डॉक्टर तियान मैंने जो सपना देखा था कि तुम मुझे चाकू मार रही हो, उससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, तुम चाहो तो मुझे जान से मार दो, पर मैं तुम्हें जाने नहीं दे सकता। और यहाँ पे वो दोनों मतलब वो अपने मन में ही बातें कर रहे होते हैं। फिर जो डॉक्टर तियान होती है वो कहती है क्या हुआ, क्या बात है? तो जनरल जी कहते हैं कुछ नहीं, बस ऐसे ही मैं बाहर था और मैंने तुम्हें बहुत ही ज़्यादा मिस किया, इसीलिए मैं तुमसे मिलने चला आया। फिर कहते हैं चलो मैं तुम्हें कहीं दिखाने ले कुछ दिखाने के लिए ले चलता हूँ। तो यहाँ पे जो डॉक्टर तियान होती है वो जाने के लिए तैयार हो जाती है। जनरल जी बाहर आते हैं और उसे एक पेंटिंग दिखाते हैं जो कि जनरल जी ने अपना और डॉक्टर तियान का पेंटिंग एक साथ में बनाया होता है।
जनरल जी कहते हैं कि डॉक्टर तियान, तुम्हें पता है ये पेंटिंग बनाते वक्त क्या सोच रहा था मैं? मैं सोच रहा था कि अगर मैं एक जर्नल ना होता, मैं सिर्फ तुम्हारा पड़ोसी होता तो क्या होता। तो यहाँ पे डॉक्टर तियान जो होती है वो कहती है कि अगर आप मेरे पड़ोसी होते ना तो हम दोनों के बीच एक दीवार होती और हम दोनों एक दूसरे को कभी जान नहीं पाते। जनरल जी कहते हैं ऐसा बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि तुम बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो तो मैं खुद तुम्हें देखने के लिए हर रोज़ तुम्हारा दीवार फान के तुम्हें देखने आ जाता। यहाँ पे डॉक्टर तियान जो होती है वो कहती है बिल्कुल नहीं, मैं आपको इग्नोर करती और अदर सारे लड़कों से बात करती। जहाँ पे जनरल जी कहते हैं कि ऐसा होने ही नहीं देता, मैं मैं तुम्हें मजबूर कर देता खुद से प्यार करने के लिए, मतलब मुझसे प्यार करने के लिए। डॉक्टर तियान कहती है ऐसा तुम सोचते हो, क्योंकि मैं, मेरे तो बचपन में मैंने एक लड़का देखा था जो बहुत ही ज़्यादा क्यूट था, उसके साथ मैं घूमती थी फिरती थी, पटाखे जलाते हुए देखती थी, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था। जनरल जी कहते हैं कि अच्छा वो सब तुम्हारा सपना होगा। फिर दोनों ऐसे ही बात करते रहते हैं। डॉक्टर तियान बताती है कि आपको पता भी है मैं कौन हूँ, बचपन में मेरा नाम ना, तभी जनरल जी कहते हैं खैर उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तुम, तुम कौन थी कौन हो, तुम बस मेरी डॉक्टर तियान हो जिससे मैं बहुत ही ज़्यादा प्यार करता हूँ। डॉक्टर तियान जो होती है वो कहती है कि जनरल जी तुम कितने ज़्यादा अच्छे हो, तुम मेरी सच्चाई जाने बगैर मुझ पर आँख मूंद के भरोसा करते हो। जनरल जी कहते हैं कि ये सब तो कुछ भी नहीं, मैं पूरी ज़िंदगी तुम्हारा तुम्हारा साथ चाहता हूँ, मैं पूरी ज़िंदगी तुम्हें प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ मैं पूरी लाइफ टाइम तुम्हारे साथ रहूँ और तुम चिंता मत करो, कभी भी तुम्हें मेरी ज़रूरत पड़ी ना मैं अपनी जान देकर तुम्हारे साथ रहूँगा। डॉक्टर तियान उनको धन्यवाद कहती है कि थैंक यू मेरी ज़िंदगी में आने के लिए। डॉक्टर तियान कहती है तुम शुरू से ही मेरे साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छे हो, मुझ पर बहुत ही ज़्यादा भरोसा करते हो आँख मूंद के। जनरल जी जो होते हैं ना वो कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ पूरी ज़िंदगी रहना चाहता हूँ और मैं नहीं चाहता कि हमारे और तुम्हारे बीच कुछ भी आए, मतलब ऐसे बातें बातें करते हैं और कहते हैं मैं तुमसे बहुत प्यार करूँगा वगैरह वगैरह। और फिर दोनों एक दूसरे के गले लग जाते हैं। गले लगने के बाद जो जनरल जी होते हैं वो कहते हैं कि ज़ॉर मुझे माफ़ कर देना, मुझे पता है कि तुम सच्चाई जानने के लिए बहुत ही ज़्यादा आतुर हो, पर मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हें सच्चाई नहीं बता सकता। मैं नहीं बता सकता कि मैं वही लड़का हूँ जिसके साथ तुम बचपन में खेला करती थी, क्योंकि मुझे डर है उसके बाद से तुम्हें सारी सच्चाई पता चल जाएगी और फिर तुम मुझे छोड़ के चली जाओगी और मैं नहीं चाहता कि तुम मुझसे कभी भी दूर हो जाओ। आगे हम जनरल जी के छोटे भाई को देखते हैं जो कि शराब पीने में बहुत ही ज़्यादा बिजी होते हैं, मतलब शराब की बहुत ही ज़्यादा बुरी लत लग गई होती है उनको, बहुत ही ज़्यादा दारू पी रहे होते हैं। तभी इनके पर्सनल बॉडीगार्ड आते हैं और वो कहते हैं कि महाराज आपसे मिलने के लिए आए हैं मिस्टर जैंग, मतलब इनके दोस्त। जो उनके छोटे भाई होते हैं ना वो शराब पीने से बिल्कुल छोड़ नहीं होते और ज़्यादा पी रहे होते हैं तो उन्हें मना करते हैं। तो उनके दोस्त जो होते हैं वो कहते हैं तुम छोड़ो रहने दो, मैं संभालूंगा, तुम जाओ यहाँ से। तो यहाँ पर उनके जो पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वो कहते हैं ठीक है, अगर आपको मेरी ज़रूरत हो तो ज़रूर बुलाना। उनके जाने के बाद मिस्टर जैंग दोनों लोग बैठ जाते हैं साथ में। उनके दोस्त कहते हैं, जनरल जी के छोटे भाई के दोस्त कहते हैं कि बताओ तुम अपने आप को घर में बंद कर दिए हो और दारू वारू पी रहे हो, ये सब क्या है, बंद करो ये सब बुरी आदतें। जनरल जी के छोटे भाई कहते हैं कि तुम नहीं समझ रहे हो कि मेरे साथ क्या हुआ है। तब उनके जो दोस्त होते हैं ना वो कहते हैं क्या हुआ है, कुछ नहीं, मुझे पता है कि तुम ये सब उसी लड़की के लिए कर रहे हो, क्या वो लड़की इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तुम्हारे लिए, तुम्हें अपने भाई की भी चिंता नहीं है, अपने माँ की भी चिंता नहीं है, तुम्हें ये चिंता नहीं है कि तुम्हारी माँ मैडम जी को जब ये सब पता चलेगा तो उन्हें कितना ज़्यादा बुरा लगेगा।
जनरल जी के छोटे भाई कहते हैं कि चुप करो तुम, किसी को कोई चिंता नहीं है मेरी, मेरी माँ वो तो मेरी माँ है ही नहीं, उन्हें तो बिल्कुल भी चिंता नहीं है मैं मरूँ या जीऊँ। अब मुझे एहसास हो रहा है कि पूरी दुनिया में मेरा कोई भी नहीं है, कोई मेरी केयर नहीं करता। यहाँ पे जो उनके दोस्त होते हैं वो कहते हैं ऐसा क्यों कह रहे हो दोस्त, मैं हूँ ना, मैं तुम्हारे साथ बैठ के क्यों पी रहा हूँ, क्योंकि मैं तुम्हारी बहुत ही ज़्यादा केयर करता हूँ। बताओ तुम आखिर क्या करने वाले हो, ये सब छोड़ो तुम, तुम इन सबसे निकलो, ऐसे हालात बना के ज़िंदगी अपनी क्यों ख़राब कर रहे हो। यहाँ पे जनरल जी के छोटे भाई कहते हैं तो और मैं कर भी क्या सकता हूँ पीछे मुड़ने के अलावा, ठीक है मैं अब एक स्टेप पीछे ले लेता हूँ, सब कुछ छोड़ के चला जाऊँगा। यहाँ पे उनके दो, जो दोस्त होते हैं वो समझाते हैं कि देखो तुम्हें ये सब नहीं करना चाहिए, तुम पीछे क्यों मुड़ रहे हो, एक काम करो तुम लोगों को ही बदल दो, सब कुछ बदल दो, उसके बाद से तुम जो चाहो ना वो पा सकते हो। यहाँ पे जनरल जी के जो छोटे भाई होते हैं ना वो सोच में पड़ जाते हैं। तो उनके जो दोस्त होते हैं वो कहते हैं ठीक है चलो वो सब छोड़, सोचना बंद करो, चलो हम लोग दारू पीते हैं। तो उनके जो दोस्त होते हैं अब तो उनके दिमाग में चला गया होता है, मतलब जनरल जी के छोटे भाई के दिमाग में, तो वो कहते हैं कि अच्छा इसका मतलब ये है कि कुछ चीज़ें ऐसी है जो मैं बदल सकता हूँ और मैं जो चाहूँ वो पा सकता हूँ, वो करने के बाद जो मैं चाहता हूँ। सब मिला के बात ये है ना कि जब दो भाइयों के बीच में लड़ाई होती है ना तो बाहर वाले मज़ा लेने के लिए तो आते ही हैं, तो ये इनके दोस्त यही कर रहे होते हैं, बाहर वाले होकर मज़ा ले रहे होते हैं। आगे हम जनरल जी के पर्सनल बॉडीगार्ड को देखते हैं जो कि डॉक्टर तियान के रूम के सामने आते हैं और वहाँ से दोनों गार्ड्स को हटा देते हैं। डॉक्टर तियान आती है और कहती है कि आपने दोनों गार्ड्स को, आपने सभी गार्ड्स को हटा दिए, क्या अब मैं यूजुअली यहाँ वहाँ घूम सकती हूँ? उनके जो वो होते हैं ना जनरल जी के जो बॉडीगार्ड होते हैं वो कहते हैं हाँ बिल्कुल, तुम अब जहाँ चाहो वहाँ जा सकते हो। यहाँ पे जो डॉक्टर तियान होती है वो बोलती है कि पर अब सारी परेशानियाँ ख़त्म हो गई क्या? तो वो बोलते हैं कि हाँ जनरल जी ने सब कुछ सुलझा लिया, उन्होंने जाके मैडम जी से बात कर ली है और मैडम जी ने ये इकरार भी कर लिया है कि जो कुछ भी था वो बस पास्ट था, मतलब बीत चुका है, हिस्ट्री है, तो अब उसके बारे में वो कुछ भी बात नहीं करेंगी, कोई ऐसी वैसी बात नहीं होगी। यहाँ पे डॉक्टर तियान पूछती है कि वो सब तो ठीक है पर मिस्टर शैंग का क्या होगा, वो तो अभी पकड़े नहीं गए हैं। तो यहाँ पे जो उनके पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं जनरल जी के, वो कहते हैं कि उसकी चिंता तुम मत छोड़ो, वो उनकी चिंता तुम मत करो, दरअसल वो शहर छोड़ के जा चुका है। यहाँ पे डॉक्टर तियान बोलती है कि ये इम्पॉसिबल है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो शहर छोड़ के चला जाए, क्योंकि मैंने उस, उसके ऊपर जो पॉइजन मारा था, जो उसको पॉइजन दिया था ना, उसकी वजह से उस, उसको एंटीडोट की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी, वरना वो ऐसे ही मर जाएगा। तो उनके जो पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वो कहते हैं कि इसके बारे में तो सबको पता है, तो अब मैं क्या कर सकता हूँ। तो यहाँ पे जो डॉक्टर तियान होती है कहती है खैर वो सब छोड़िए, ये बताइए जनरल जी कहाँ है, मैं उनसे खुद मिल के बातें कर लूँगी। तो यहाँ पे जो पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं उनके, वो कहते हैं कि जनरल जी अभी कहीं बाहर गए हुए हैं, जैसे वो आएंगे तो तुम उनसे मिल लेना। डॉक्टर तियान कहती है ठीक है मैं उनका वेट कर लूँगी, अच्छा ये तो बता दीजिए कि वो हैं कहाँ, मैं वहीं चली जाऊँ। तो यहाँ पे जो उनके पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वो कहते हैं कि खैर मैं जा रहा हूँ, मुझे थोड़ा ज़रूरी काम है, जब वो आए तो उनसे मिल लेना, और वहाँ से चले जाते हैं। आगे हम देखते हैं जनरल जी के पर्सनल बॉडीगार्ड जो होते हैं वो जनरल जी के पास जाते हैं और वहाँ पे जाने के बाद वो बोलते हैं कि जनरल जी मैंने डॉक्टर तियान के रूम के सामने से जो गार्ड्स हैं उन्हें हटा दिया है और उसे फ्री कर दिया है। उसके बाद से वो कहते हैं कि जनरल जी मैंने उनसे ये भी बता दिया है कि आप अभी कैसल में मौजूद नहीं हैं और वो आप ढूंढ, आपको ढूंढने के लिए ना आए। तो वो कहते हैं ठीक है अच्छा काम किया। तो यहाँ पे जो डॉक्टर, जो उनके जो पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वो कहते हैं कि अच्छा जनरल जी क्या मैं आपसे एक बात पूछ पूछ सकता हूँ, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आखिर हुआ क्या है, ऐसी क्या बात हुई है कि आप डॉक्टर तियान को देखना भी नहीं चाहते।
जनरल जी कहते हैं कि इन सब के बारे में तुम मत सोचो। तो यहाँ पर उनके जो पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वो कहते हैं ठीक है, अगर मुझसे कोई गलती हो गई तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा, मैं दोबारा आपसे ऐसे सवाल नहीं पूछूंगा। कहते हैं लेकिन मुझे आपसे ये जानना था कि लास्ट नाइट आपने कहा था कि आपकी और डॉक्टर तियान की शादी की मैं चुपके से तैयारी करूँ, तो क्या मैं वो चीज़ कंटिन्यू कर सकता हूँ, क्या मैं शादी की तैयारी करूँ? जनरल जी कहते हैं शादी वो सब तो भूल जाओ, अभी रहने दो और जाओ यहाँ से। फिर उनके जो पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वहाँ से चले जाते हैं। आगे हम जनरल जी के छोटे भाई को देखते हैं जो कि आते हैं डॉक्टर तियान से मिलने के लिए। यहाँ पे डॉक्टर तियान जनरल जी को बहुत ज़्यादा मिस कर रही होती है और बैठी होती है। तभी उनके भाई को देखकर वो खड़ी हो जाती है, कहती है कि आपने जनरल जी को देखा है, कई दिनों से मैं उनसे मिली नहीं। यहाँ पे जो जनरल जी के छोटे भाई होते हैं वो कहते हैं क्यों, वो तुमसे अभी तक मिले नहीं? तो कहती है नहीं, मुझे पता नहीं, पर मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है क्योंकि मैंने सुना है उनके पर्सनल बॉडीगार्ड जो थे वो बता रहे थे कि वो मिस्टर चैंग को पकड़ने के लिए गए हैं और मुझे उनकी बहुत ही ज़्यादा चिंता हो रही है और वो दूसरे शहर चले गए हैं। तो यहाँ पे जो उनके भाई होते हैं छोटे वाले, वो कहते हैं कि वो कैसे दूसरे शहर छोड़ पकड़ने के लिए जा सकते हैं, जबकि उसे तो इसी शहर में पकड़ना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो क्या मेरे भाई ने तुम्हें नहीं बताया इसके बारे में कुछ भी? तो जो डॉक्टर तियान होती है वो कहती है नहीं, शायद ऐसा हो सकता है कि जो चैंग है वो पकड़ा गया हो, लेकिन फिर जो डॉक्टर फिर जनरल जी के हाथों से छूट गया हो और निकल भाग गया हो। जनरल जी के छोटे भाई कहते हैं पर तुम मेरे भाई पे इतना ज़्यादा भरोसा क्यों करती हो, हो सकता है कि वो तुमसे झूठ बोल रहा हो, तुमसे कुछ छुपा रहा हो। तो यहाँ पे डॉक्टर तियान कहती है नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, मुझे उन पर आँख मूंद कर भरोसा है क्योंकि वो भी मुझ पर आँख मूंद के भरोसा करते हैं। अभी तक वो जानते भी नहीं मैं कौन हूँ और मेरी सच्चाई क्या है, फिर भी वो मेरे ऊपर इतना ज़्यादा भरोसा करते हैं और मैंने उन्हें बताने की कल कोशिश भी की थी लेकिन उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा कि बस वो मेरे साथ पूरी ज़िंदगी रहना चाहते हैं, वो तो जानते भी नहीं। तो जो जनरल जी के छोटे भाई होते हैं ना, कहते हैं क्या तुमने अभी तक जनरल जी को कुछ नहीं बताया? तो यहाँ पे जो डॉक्टर तियान होती है वो कहती है नहीं, लेकिन हाँ मैं आपको बता सकती हूँ, दरअसल मैं ना सेन जॉर हूँ, क्योंकि आपके कैसर में एक डॉक्टर थे जिनका नाम सेन था, मिस्टर सेन था, वो यहाँ पे काम किया करते थे और उनकी मृत्यु के बाद ही मैं पता लगाने के लिए निकल गई थी। यहाँ पे उनको जनरल जी के छोटे भाई को एहसास हो जाता है कि ये कौन से डॉक्टर थे। फिर आगे की सीन में हम देखते हैं, आगे हम जनरल जी के छोटे भाई को देखते हैं जो कि आते हैं जनरल जी से मिलने के लिए और उनसे वही सारी बातें कहते हैं कि भाई अब आप शांत क्यों हैं, आपने पूरे शहर से सभी गार्ड्स को क्यों हटवा लिए, क्या आप, आप मिस्टर शैंग को नहीं ढूंढ रहे हैं, क्या अब आप डॉक्टर तियान की हेल्प नहीं करेंगे? तो यहाँ पे वो कहते हैं कि इन सब की तुम चिंता मत करो, मैंने गार्ड्स क्यों हटवा लिए उन सब का मेरा अपना एक रीज़न है। यहाँ पे जो जनरल जी के छोटे भाई होते हैं वो बताते हैं कि क्या आपको पता है डॉक्टर तियान कौन है? डॉक्टर तियान ना सेंग जॉर है, वही डॉक्टर जो कि हमारे महल में रहा करते थे जिनकी मृत्यु हुई थी। तो यहाँ पे वो जो जनरल जी होते हैं ना वो बिल्कुल भी शॉक्ड नहीं होते हैं। तो जो उनके छोटे भाई होते हैं वो कहते हैं आपको सुन के भी अचंभा नहीं हुआ कि ये वही लड़की है जिसको आप बचपन से ढूंढा करते थे, आप अचंभित क्यों नहीं हैं, या फिर आपको पहले से ही पता है अपने माँ के कुकर्मों के बारे में। वो उनको बहुत ही ज़्यादा भड़काते हैं, मतलब गुस्सा करते हैं कि आप अपने अपने माँ के कारण ये सब कुछ बंद कर दिए हैं, आप डॉक्टर तियान का साथ देने लायक नहीं हैं, उनका साथ नहीं दे रहे हैं, तो आप ये सब क्या कर रहे हैं, उन्हें धोखा क्यों दे रहे हैं, आप यहाँ पे रहते हुए भी उनसे ये कहलवा दिए हैं कि आप यहाँ पे हैं नहीं, आप शहर में घूम रहे हैं मिस्टर चैंग को ढूंढते हुए।
यहाँ पे जो जनरल जी होते हैं वो बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हैं, कहते हैं शांत रहो, तुम चुप करो, तुम्हें इसे बोलने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें ऑर्डर देता हूँ कि एक शब्द भी और मत बोलना। यहाँ पे जनरल जी के छोटे भाई जो होते हैं वो कहते हैं ऑर्डर और आपका बिल्कुल नहीं, मैं बिल्कुल भी नहीं मानूंगा, क्योंकि आपको याद है ना आपकी मॉम ने मेरे जन्म देने वाली माता को मार दिया था, इसके वजह से अब मैं आपका छोटा भाई नहीं रहा, तो मैं आपका एक भी ऑर्डर मानने के लिए बाध्य नहीं हूँ। यहाँ पे ये दोनों लोग लड़ाई कर रहे होते हैं। जनरल जी जो होते हैं वो कहते हैं, जनरल जी कहते हैं कि मुझे पता है कि मेरी माँ ने तुम्हारी माँ का कत्ल करवाया था और इसके उनके अपने रीजंस भी थे, पर अब इन सभी का भुगतान मैं करने के लिए तैयार हूँ। तुम मांगो, क्या मांगते हो, जो तुम जो मांगोगे ना मैं वो तुम्हें खुशी खुशी दे दूँगा, बस तुम मुझे माफ़ कर दो, उसके लिए मैं बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदा हूँ। यहाँ पे जनरल जी के जो छोटे भाई होते हैं वो कहते हैं क्या दे सकते हो आप, ठीक है अगर आप देना ही चाहते हो ना तो मुझे डॉक्टर तियान दे दो। यहाँ पे जो जनरल जी होते हैं वो कोई कहते हैं कि वो कोई सामान नहीं है जिसे उठा के किसी को भी दे दिया जाए, वो एक पर्सन है और वो मेरी है और मेरे अलावा उसको कोई भी नहीं ले सकता, कोई भी नहीं छीन सकता मुझसे। यहाँ पे जनरल जी के छोटे भाई जो होते हैं वो कहते हैं कि अगर आप डॉक्टर तियान का साथ दिए होते ना तो शायद मैं उसे छोड़ देता, मैंने उस पर गिव अप कर लिया था ये सोचकर कि आप मेरे बड़े भाई हैं, क्योंकि मैं आपकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन अब मैं उस पर गिव अप नहीं करूँगा, अब मैं उसे वापस लेकर रहूँगा, डॉक्टर तियान मेरा है। और ये सब कहने के बाद जनरल जी के छोटे भाई वहाँ से चले जाते हैं। आगे की सीन में हम उसी सस्पिशियस पर्सन को देखते हैं, उससे मिलने के लिए एक आदमी आता है और वो कहता है कि राज महाराज आपका ऑर्डर फॉलो कर लिया है मिस्टर चैंग ने, मिस्टर चैंग पकड़े गए हैं जनरल जी यानी जी हैंग के हाथों और अब वो उनके कैद में है। यहाँ पे वो जो सस्पिशियस पर्सन होता है वो बोलता है कि अच्छा क्या तुम्हें पता है कि उसे कहाँ कैद करके रखा गया है, तो वो आदमी बताता है कि जी वो जनरल जी के मेंशन में ही है कैद खाने में। तो यहाँ पे वो आदमी कहता है कि ठीक है ये बहुत अच्छा हुआ। तो फिर वो आदमी जो होता है वो बोलता है कि अच्छा ये बताइए कि अब आगे हमें क्या करना चाहिए। तो वो जो सस्पिशियस पर्सन होता है वो एक लेटर देता है और कहता है कि इस लेटर को डॉक्टर तियान के हाथों भिजवा दे, मतलब डॉक्टर तियान के पास भिजवा दो किसी भी तरह के। आगे हम देखते हैं कि जो डॉक्टर तियान होती है ना वो बैठे बैठे अपने बाल बना रही होती है, तभी एक लेटर आता है उसी के रूम में आगे गिरता है। वो अपना लेटर उठाती है तो उस लेटर में लिखा रहता है कि चैंग यू योंग जो है वो पकड़ा जा चुका है जनरल जी के हाथों, अगर आपको भरोसा नहीं है तो आप डुंगयोंग में आकर चेक कर सकती हैं, जो डुंगयोंग होता है ना वहाँ का एक कैद खाना होता है। फिर डॉक्टर तियान मन ही मन सोचती है कि अगर वो जनरल जी के ही कैसल में है तो मुझे पहले क्यों नहीं पता चला। आगे हम जनरल जी को देखते हैं जो कि जाते हैं मिस्टर शेन यानी डॉक्टर तियान के मम्मी पापा के ग्रेव के पास। वहाँ पे जाके उनसे कहते हैं कि मैड, मैडम सेन और सर मतलब डॉक्टर सेन, मैंने उसे ढूंढ लिया है ज़ौर को, नहीं दरअसल उसने मुझे ढूंढ लिया है। फिर आगे हम उनके बचपन की कहानी देखते हैं जहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि जनरल जी एक जगह शांति से बैठे होते हैं, वहाँ पे कुछ मिठाई विठाई खा रहे होते हैं, कुछ भी फेस्टिवल एंजॉय कर रहे होते हैं। तभी वहाँ पे एक छोटी सी लड़की आती है और वो बहुत ही ज़्यादा खुश होती है। तो यहाँ पे जनरल जी को बहुत ध्यान से देखने लगती है। तो जनरल जी पूछते हैं कि तुम कौन हो और तुम मुझे इतने ध्यान से क्या देख रही हो। वो जो छोटी सी बच्ची होती है ना वो कहती है मैं तुम आपको इतने ध्यान से इसलिए देख रही हूँ क्योंकि आप बहुत ही ज़्यादा क्यूट लग रहे हो, बहुत ही ज़्यादा हैंडसम हो। जनरल जी कहते हैं अच्छा ऐसी बात है, और तुम यहाँ पे क्या कर रही हो, अकेले क्यों हो तुम। यहाँ पे वो जो छोटी बच्ची होती है वो कहती है आज मेरे मॉम डैड ना मुझे यहाँ पे ये फेस्टिवल दिखाने के लिए लाए थे, फायरवर्क फेस्टिवल, पर हुआ कुछ ऐसा कि एक एक्सीडेंट के कारण ना मैं इन दोनों से खो गई हूँ और इसीलिए मैं मेले में इधर उधर घूम रही हूँ। यहाँ पे जनरल जी पूछते हैं कि तुम खो गई हो, तुम खो गई हो तो तुम इतनी शांत क्यों हो, तुम परेशान क्यों नहीं हो, तुम तो बिल्कुल भी मतलब अलग तरीके से बिहेव नहीं कर रही हो, तुम्हारा नाम क्या है? तो यहाँ पे वो जो छोटी बच्ची होती है वो बताती है कि मेरा नाम सेंजोर है। तभी वहाँ पे उसके मॉम डैड आ जाते हैं दोनों लोग और उससे मिलते हैं। जहाँ पे उसके जो डैड होते हैं ना वो जनरल जी को पहचान लेते हैं, नमस्कार करने जाते हैं तो जनरल जी उन्हें रोक देते हैं। तभी जो छोटी बच्ची होती है वो कहती है कि आप भी तो अकेले लग रहे हो, तो एक काम करो, आप मेरे साथ मेरे मॉम डैड के घर चलो, वहाँ पे मेरे मॉम जो है ना बहुत ही अच्छा राइस डम्पलिंग बनाती हैं, हम लोग साथ में मिलकर एंजॉय करेंगे। जनरल जी कहते हैं ठीक है, और फिर उसके साथ निकल लेते हैं। आगे फिर हमें सीन प्रेजेंट का दिखाया जाता है। यहाँ पे जनरल जी जो होते हैं वो जो और के मॉम डैड से बात कर रहे होते हैं और कहते हैं कि आप दोनों की मृत्यु के बारे में मुझे बिल्कुल भी आशा नहीं था, मुझे बिल्कुल भी पता नहीं था कि आप लोग का मौत कैसे हुआ, और अब जब मुझे पता चल गया तो मैं बहुत ही ज़्यादा डर रहा हूँ, क्योंकि मैं डॉक्टर तियान से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता हूँ और मैं उसे खोना नहीं चाहता। अगर मैं उसे ये कारण बता दूँ कि आप लोगों की मौत किस कारण हुई है तो शायद वो मुझसे बहुत ही ज़्यादा दूर चली जाएगी। मैं बस आप लोग का आशीर्वाद लेने आया हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप लोग मुझसे आशीर्वाद दें कि मैं डॉक्टर तियान के साथ पूरे जीवन रह सकूँ और मैं उसे कभी भी ना छोड़ूँ। मैं उसे कभी छोड़ना नहीं चाहता। मैं अपने प्यार को एकदम आखिरी दम तक, आखिरी समय तक साथ निभाना चाहता हूँ। आगे हम डॉक्टर तियान को देखते हैं जो कि वो कैसर होता है ना जहाँ पे जेल होता है, उसी के बाहर खड़ी रहती है, किसी का इंतजार कर रही होती है। तभी वहाँ पे क्वैन आते हैं, मिस्टर क्वैन, जो जिसको डॉक्टर तियान जो है ना अंकल क्वैन करके पुकारती है। फिर ये दोनों लोग मिलके वहीं जेल के अंदर जाने लगते हैं, जहाँ पे बाहर गार्ड्स जब इन्हें रोकते हैं तो डॉक्टर तियान जो होती है वो बताती है कि ये अंकल हैं जिनके पास कुछ मेडिसिन है, ये पहाड़ों से मेडिसिन लेके आए, हमें यहाँ जाना ज़रूरी है। वहीं पे हम देखते हैं जनरल जी के जो छोटे भाई होते हैं ना वो भी इन लोग का पीछा कर रहे थे, मतलब सब कुछ देख रहे थे। आगे हम देखते हैं ये दोनों लोग अंदर जाते हैं तो ये जो अंकल होते हैं ना ये डॉक्टर तियान को समझाते हैं कि चैंग पकड़ा गया है और जनरल जी ने तुम्हें बिल्कुल भी नहीं बताया। देखो जोर, तुम्हें ना जनरल जी पे बिल्कुल भी भरोसा नहीं करना चाहिए। यहाँ पे जो डॉक्टर तियान होती है वो कहती है कि अंकल मुझे भी उन पर भरोसा नहीं है, पर मैं क्या करूँ, कुछ दिनों से वो मुझसे मिले ही नहीं है तो मैं किससे बात करती, मैं किससे पूछती। आगे हम देखते हैं कि छुपते छुपाते डॉक्टर तियान और उनके जो अंकल होते हैं दोनों लोग वही कैद खाने के पास तक पहुंच जाते हैं, लेकिन बाहर दो गार्ड्स लगे होते हैं। यहाँ पे डॉक्टर तियान कुछ जला के अंदर में फेंक देती है, जिसके वजह से वहाँ पे धुआं होने लगता है। मतलब वो जो धुआं होता है ना वो जहरीला होता है, जिससे कि वहाँ पे जो गार्ड्स होते हैं वो दोनों गार्ड्स बेहोश हो जाते हैं और डॉक्टर तियान और बाकी उसके जो अंकल होते हैं वो मुँह पे पट्टी बांध के आगे निकल जाते हैं। आगे निकलने के बाद ये लोग जाके वहाँ पे जो दरवाज़ा वगैरह जो लगा होता है उस पर जब ताले वाले खोलने लगते हैं तो पीछे से एक सैनिक आता है इनको मारने के लिए। तभी हम देखते हैं जनरल जी के छोटे भाई आते हैं और उस सैनिक को मार के गिरा देते हैं। मतलब जनरल जी के छोटे भाई जो होते हैं इन लोग की हेल्प करते हैं, उन्हें बचा लेते हैं और कहते हैं चलो साथ में चलते हैं। आगे हम इसी जगह पे देखते हैं कि जनरल जी की गाड़ी आती है और गाड़ी से उतरते हैं जनरल जी। अब बहुत जल्दी है भाई, इन लोग को जल्दी भागना पड़ेगा यहाँ से।
आगे हम देखते हैं जनरल जी के छोटे भाई और डॉक्टर तियान जो होते हैं वो दोनों लोग मिस्टर चैंग के पास पहुंचते हैं, जहाँ पे जो डॉक्टर तियान होती है वो देखते ही मिस्टर चैंग को बहुत चकी रह जाती है। फिर वो मिस्टर चैंग को उठाती है और उनके गले पे एक चाकू रख देती है और कहती है बताओ, सत्य बताओ वरना मैं तुम्हें अभी जान से मार दूंगी। यहाँ पे वो पूछती है कि बताओ मेरे मॉम डैड का मौत किसके वजह से हुआ, किसने ऑर्डर दिया था मेरे मॉम डैड को मारने के लिए। यहाँ पे जो मिस्टर चैंग होते हैं वो कहते हैं ये सब करने की ज़रूरत नहीं, मैं बता देता हूँ। दरअसल तुम्हारे मॉम डैड को मारने का ऑर्डर ना डॉक्टर जनरल जी ने ही दिया था। यहाँ पे डॉक्टर तियान को बिल्कुल भी भरोसा नहीं हो रहा होता है। तो जो मिस्टर चैंग होते हैं वो कहते हैं तुम मुझ पर भरोसा ना करो, तुम कितनी बेकार हो ना, तुम्हें तो समझ में ही नहीं आ रहा कि तुम क्या करो। जिस इंसान ने तुम्हारे मम्मी पापा का कत्ल करवाया तुम उसी से प्यार प्यार कर बैठी। यहाँ पे जो डॉक्टर तियान होती है ना उसको बिल्कुल भी भरोसा नहीं हो रहा होता है। वो कहती है कि तुम बिल्कुल भी झूठ बोल रहे हो, ऐसा तुम कैसे कह सकते हो कि जनरल जी ने ही ये सब ऑर्डर दिया था, तुम सब झूठ बोल रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ पे जो मिस्टर चैंग होते हैं वो कहते हैं नहीं यही सत्य है। दरअसल बात ये है कि लेट जदूसी जो थी ना, यानी कि मिस्टर जैंग की मॉम, रियल मॉम, बर्थ वाली मॉम, उनको इन, इनके जनरल जी की मॉम ने और जनरल जी ने मरवा दिया था और उनको मारने के लिए उन्हें ज़रूरत थी जहर की, और जहर बनाया था तुम्हारे पिता ने, और तुम्हारे पिता ने जब सच्चाई बताने के लिए कही इसीलिए तुम्हारे पिता और तुम्हारे माता को मरवाने का ऑर्डर दिया था जनरल जी ने। यहाँ पे जो डॉक्टर तियान होती है फिर भी भरोसा नहीं करती है, नहीं तुम झूठ बोल रहे हो, तुम ये सब बचने के लिए कर रहे हो, इसीलिए कह रहा हूँ ना ताकि तुम यहाँ से छूट जाओ और जनरल जी फंस जाए। यहाँ पे वो जो मिस्टर चैंग होते हैं वो कहते हैं नहीं ये सब बिल्कुल सच है, मैं जो भी बता रहा हूँ बिल्कुल सही है, क्योंकि जो जदूसी थी ना वो बहुत ही ज़्यादा जेलस थी, वो जनरल जी को बिल्कुल भी प्यार नहीं करती थी। वो और उनके पति दोनों लोग मिलकर जनरल जी को हमेशा परेशान करते रहते थे, जिसके वजह से जनरल जी और जनरल जी की मॉम अपने आप को बहुत ही ज़्यादा बुरा महसूस करने लगे थे। उन लोगों को लगता था कि शायद उनका कोई वर्चस्व ही नहीं रहेगा, इसीलिए उन्होंने उन्हें मरवाने का प्लान किया। अगर तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है तो तुम उसके छोटे भाई मिस्टर चैंग से पूछ सक मिस्टर जैंग से पूछ सकते हो जो कि यहीं पे है। यहाँ पे मिस्टर जैंग जो होते हैं वो कहते हैं हाँ ये बात तो सच है कि मेरी मॉम को जनरल जी की मॉम ने ही मरवाया था, पर इससे ये साबित नहीं होता कि जनरल जी ने ही ऑर्डर दिया था डॉक्टर तियान को, डॉक्टर तियान के मॉम डैड को मारने का। यहाँ पे जो मिस्टर चैंग होते हैं वो कहते हैं नहीं ये बिल्कुल सच है। तभी हम देखते हैं कि ये सारी बातें हो ही रही होती हैं, तभी मिस्टर चैंग के मुँह से खून निकलने लगता है और वो कहते हैं कि अब मैं मरने वाला हूँ, और मरने वाला इंसान कभी भी झूठ नहीं बोलता। डॉक्टर तियान को फिर भी भरोसा नहीं हो रहा होता है, तो मिस्टर चैंग जो होते हैं वो कहते हैं कि देखो तुम ना बहुत ही ज़्यादा बुरी फंस गई हो, क्योंकि जिस इंसान ने तुम्हारे मॉम डैड का कत्ल करवाया तुम इतने वर्षों तक उसे ढूंढती रही और लास्ट में जब जाके पता लगा तो तुम उसी इंसान से प्यार कर बैठी। उसके बाद से उसको उसके लिए बहुत ही ज़्यादा सैड फील करने वाला फेस बना रहा होता है, नाटक कर रहा होता है। तो यहाँ पे जो डॉक्टर तियान होती है वो उसके बातों पे बिल्कुल भी भरोसा नहीं करती, लेकिन मिस्टर चैंग कहते हैं कि अब तुम्हें मुझे मारने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब तो मैं मरने ही वाला हूँ। जनरल जी को लग गया था कि शायद मेरी सच्चाई सबके सामने आ जाएगी, इसीलिए उन्होंने मुझे पहले ही जहर दे दिया था। और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो खून टखच के मर जाता है, मतलब खून निकलता है मुँह से और मर जाता है। यहाँ हम देखते हैं कि जो डॉक्टर तियान होती है ना वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है, बहुत ज़्यादा रो रही होती है। मिस्टर जैंग जो होते हैं उनसे पूछती है कि जैंग ये सब झूठ है ना, ऐसा नहीं हो सकता ना, मैं तुम्हारे भाई ऐसा नहीं कर सकते, जनरल जी ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकते, मुझे उन पर पूरा भरोसा है।
यहाँ पे जो मिस्टर जैंग होते हैं ना, वो उसे बस चढ़ा रहे होते मतलब डॉक्टर तियान को बता रहे तो नहीं, शायद हो सकता है ये सच है, तुम यकीन मानो या ना मानो लेकिन शायद यही सच है। यहाँ पे जो डॉक्टर तियान होती है वो कहती है कि वो ऐसा कैसे कर सकता है। तो मिस्टर जैंग जो होते हैं ना वो बताते हैं कि देखो जो मिस्टर चैंग है वो तुम्हारी फैमिली का कोई दुश्मन तो थे नहीं, वो जनरल जी यानी हमारी जो फैमिली है ना उसके बहुत ही अच्छे लॉयल इंसान थे, इसीलिए उसने तुम्हारी मॉम डैड का कत्ल कर, कर दिया, क्योंकि जनरल जी की फैमिली में ना मतलब हमारी फैमिली से ऑर्डर दिया गया था और वो बहुत ही ज़्यादा लॉयल था हमारी फैमिली के लिए। यहाँ पे जो मिस्टर जैंग होते हैं ना वो पूरी तरीके से अपने तरफ से बोल रहे होते हैं, कह रहे थे कि अगर सोचो अगर उसने ऐसा नहीं किया है तो अब जाके मुझे समझ में आ रहा है, उसने मना किया था तुमसे बताने के लिए, लेकिन वो पूरे टाइम अपने मेंशन में ही था, वो तुमसे नहीं मिल रहा था, तुमको इग्नोर कर रहा था, आखिर क्यों? लेकिन अब मुझे समझ में आ रहा है वो ऐसा क्यों कर रहा था, क्योंकि वो तुमसे नज़रें नहीं मिला सकता, उसने ही ये सब किया है। तो जो डॉक्टर तियान होती है वो बहुत ही ज़्यादा सैड होने लगती है कि ऐसा कैसे हो सकता है, वो खूब रोने लगती है, कहती है कि ऐसा नहीं हो सकता, जनरल जी मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं। यहाँ पे जो जो जनरल जी के छोटे भाई होते हैं ना वो उसको गले लगाते हैं डॉक्टर तियान को और कहते हैं तुम चिंता मत करो, मैं आज नहीं हमेशा पूरी ज़िंदगी तुम्हारे साथ हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए। सारी बातें समझाने के बाद मिस्टर जैंग जो होते हैं ना वो डॉक्टर तियान को गले लगाते हैं, जिसको झटक कर अपने आप से दूर कर देती है और डॉक्टर तियान कहती है कि नहीं मैं अब किसी पे भरोसा नहीं कर सकती, अभी तो फ़िलहाल किसी पे भरोसा नहीं कर सकती, और हाँ मैं जाके जनरल जी से सारी बातें पूछूंगी, उसे सच जानने की पूरी कोशिश करूँगी, उसे सच बताना ही होगा। और इतना कह के डॉक्टर तियान वहाँ से चली जाती है। आगे हम जनरल जी को देखते हैं जो कि आते हैं मिस्टर चैंग के पास, मिस्टर चैंग के पास आते हैं जो कि जेल में बंद होता है और मर चुका होता है। वहाँ पे आते हैं और वो देखते हैं, जनरल जी देखते हैं तो कहते हैं कि स्ट्रगलिंग का कोई भी निशान नहीं है, मतलब इसने कभी भी हा, अभी हाथापाई नहीं किया है, ये बहुत शांति से मर चुका है। तब यहाँ पे जनरल जी के जो पर्सनल बॉडीगार्ड आते हैं वो कहते हैं महाराज, तब वो बताते हैं कि स्ट्रगलिंग का कोई भी निशान नहीं है, इसने हाथापाई नहीं किया है और ये सुसाइड जैसा लग रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे इसने जहर खा के खुद की जान दे दी है जानबूझ के। यहाँ पे जो उनके पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वो कहते हैं जी महाराज, तो वो कहते हैं कि ये कुछ जाना पहचाना लग रहा है। तो उनके पर्सनल बॉडीगार्ड बताते हैं कि महाराज मैडम सू ने भी जहर खा के ही आत्महत्या किया था। यहाँ पे जो जनरल जी होते हैं वो कहते हैं हाँ तुम सही कह रहे हो, तो एक काम करो जाकर पता लगाओ मैडम सू और इसके बॉडी का चेकअप करवाओ कि उन दोनों का जहर एक ही है क्या, और फिर एक काम करना ये पता लगाना कि जो मिस्टर चैंग है वो मरने से पहले किससे किससे मिले थे और कहाँ कहाँ गए थे, मतलब यहाँ पकड़े जाने से पहले। फिर वो कहते हैं कि अच्छा ये बताओ जो गार्ड्स बेहोश हुए थे उनका क्या हालत है और क्यों बेहोश हुए थे, कुछ पता चला? यहाँ पे डॉक्टर जो जनरल जी के पर्सनल बॉडीगार्ड होते हैं वो बताते हैं कि महाराज गार्ड्स बता रहे थे कि उन्होंने बेहोश होने से पहले किसी को देखा था, उन्होंने बेहोश होने से पहले किसी को देखा था और वो पक्का तो नहीं बता सकते लेकिन शायद वो डॉक्टर तियान ही था। यहाँ पे जनरल जी जो होते हैं ये सुनने के बाद भौचक्के रह जाते हैं और हमारा आज का एपिसोड ख़त्म हो जाता है। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। Tata bye bye take care.